इस दुनिया में कुछ भी मुप्त में नहीं मिलता। इसलिए जाने No Cost EMI का असली कोस्ट। No Cost EMI एक भ्रह्म है क्योंकि ब्याज की रकम EMI में ही वसूल ली जाती है। यहां बात अलग है कि कई बार हमें साफ साफ नहीं दिखता कि हमसे कितने पैसे चार्ज किये जा रहे है। त्योहारों के मौसम सुरू होते ही ओनलाइन और आफलाइन रिटेल मुबाइल फोन, इलेक्ट्रोनिक सामान आधी पर No Cost EMI या Zero Cost EMI ओफर आ जाता है। बाजार का एक कटू सत्य है कि यहां असल में कुछ भी मुफ्ट में नहीं मिलता। पूरी बाती जो है समझ में आ जाएं तो चलिए बीना समय कवाई स्टार्ट करते हैं वीडियो और आपको बताते हैं। लोन केर के फाउंडर गौरप गुपता के अनुसार जादातर आफलाइन और ओनलाइन रिटेल कंजूमर डूरेबल लोन के लिए खास वित्य संस्थाओं से समझावता करते हैं। तक कि वे उन ग्राहकों को भी इलेक्रोनिक्स, अप्लाइनसेज, गैजेट्स आदी बेच सकें जो पूरी पैसे देकर खरीदारी नहीं कर सकते हैं। हाला कि ऐसे लोन को नो कॉस्ट EMI के रूप में प्रचारित किया जाता हैं। लेकिन वास्तव में इस पर 16-24% तक की उची ब्याजदर लागो होती हैं। कानू क्या कहता हैं। RBI ने वर्ष 2013 के एक सर्कुलेशन में कहा है कि कोई भी लोन ब्याज मुफ्त नहीं है। 17-24-2013 का सर्कुलर गहता है क्रेडिट कार्ड आउटस्टेंडिंग पर 0% EMI स्कीम में ब्याज की रकम की वसूली अक्सर प्रोसेसिंग फी के रूप में कर ली जाती है। उसी तरह कुछ बैंक लोन का ब्याज प्रोडक्ट से वसूल लेते हैं। चुकि 0% इंट्रेस्ट का कोई चलन ही नहीं है, ऐसे में पारदर्सी तरीका यह है कि प्रोसेसिंग चार्ज और ब्याज को सेग्मेंट के अनुकूल रखे जाएं। नो कि लोन देने वाले अलग-अलग संस्थानों के मर्जी के मुताबिक। नो कोस्ट EMI जैसी स्कीम का इस्तेमाल सिर्फ ग्राहकों को लिभाने और उनका सोशन करने के लिए किया जाता है। कैसे काम करती हैं नो कोस्ट EMI स्कीम। जैसा की RBI के सर्कुलर में कहा गया है कि 0% स्कीम और कुछ नहीं बलकी एक मार्केटिंग फंडा है और लोन का ब्याज किसी न किसी रूप में ग्राहकों से वसूल ही लिया जाता है। उन्होंने इसके दो तरीके के बारे मताया है। इनमें एक यह तरीका है जिसे ऑनलाइन शॉपिंग प्लाटफॉर्म अक्सर अपनाते हैं कि फूल पेमेंट करने पर आपको जो छूट मिलती हैं उसे नहीं देते हैं और छूट की वही रकम बैंक या उस संस्थान को दे देते हैं जिनसे वह कंजूमर डूरुबल लोन के लिए समझाता करते हैं उनका दूसरा तरीका यह है कि वह लोन पर व्याज की रकम भी प्रोडक्ट में ही जोड़ देते हैं अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि यह स्कीम कैसे काम करते हैं जब व्याज के बराबर छूट मिल रही हो अक्सर e-commerce प्लैटफॉर्म यही तरीका आपनाते हैं वे ब्याज की रकम के बराबर डिसकाउंट ओफर करते हैं मान लिजे आप जो फोन खरीदना चाहते हैं उसकी कीमत 15,000 रुपए हैं तीन महिने की EMI प्लान में 15% की दर्थ से ब्याज वसुला जाता है इस तरह आपको 2250 रुपए का ब्याज देना होता है आप फोन की जो कीमत अदा करते हैं उसे दो भागों में बांटा जाता है एक हिस्सा रिटेलर के पास जबकि दूसरा हिस्सा ब्याज के रूप में बैंक या अन्य वित्य संस्थान के पास चला जाता है अब अगर आपने पूरे पैसे देकर फोन खरीदें तो आपको 12,750 रुप 15,000 रुपए का है और रिटेलर 3 महीने की no cost EMI पर 17,250 रुपए में फोन दे रहा है तो सपस्थ है कि वह 2250 रुपए आपसे ब्याज के तोर पर ले रहा है इसलिए अगर आपने EMI प्लान चूना है तो आपको 3 महीने तक हर महीने 5,750 रुपए देने होंगे दरसल no cost EMI एक ग नो-cost EMI के नियमों एवं सर्तों के बारे में गौर से पढ़ेंगे तो आपको सब समझ में आ जाएगा I hope आपको यह जानकारी पसंद आए होगी और अगर आपने कोई फोन या electronics appliances या फिर और भी जो प्रोड़क्ट है जो EMI में मिलते हैं अगर आप लेने जा रहे हैं तो एक बार जरूर यह पता कर लें कि आपसे कितने percent charge जो है वो no cost EMI के आड में आपसे वसू ले जा रहे हैं तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में इसी तरह के कुछ latest information और updates के साथ तब तक लिए bye bye take care have a good day